छोटे जग्गू कौवे और चिड़िया के बेटे कुकू का जन्मदिन एक ही था। जग्गू तो बहुत खुश था क्योंकि इस बार जग्गू के मम्मा और पापा जग्गू का जन्मदिन बहुत धूमधाम से मनाने वाले थे। मगर छोटा कुकू बहुत उदास था क्योंकि वो एक गरीब चिड़िया का बेटा था और वो जानता था कि इस बार भी उसकी मम्मा उसके जन्मदिन पर केक नहीं काटेगी और ना ही उसे कोई गिफ्ट देगा।
कुकू, मेरे पापा ने प्रॉमिस किया है कि वो मुझे कल मेरे जन्मदिन पर बड़ा हवाई जहाज लेकर देंगे और और मेरे जन्मदिन पर बड़ा चॉकलेट केक कटेगा इस बार। और कुकू, आप अपना जन्मदिन कैसे मना रहे हो? अभी तक तो मुझे कुछ पता नहीं है। मैं अभी जाकर अपनी मम्मा से पूछता हूँ।
फिर कुकू तुरंत अपनी मम्मा के पास चला जाता है।
मम्मा, कल मेरा जन्मदिन है।
मुझे पता है बेटा।
मम्मा, जग्गू के पापा कल जग्गू को बड़ा हवाई जहाज देंगे और वो चॉकलेट केक भी काटेंगे।
मैं भी अपने बेटे को मीठा हलवा बनाकर दूंगी कल।
फिर वही मीठा हलवा मैं नहीं खाऊंगा। आपने पिछली बार भी ऐसा ही किया था, ना कोई गिफ्ट मिला था मुझे और ना ही केक।
कुकू मेरी जान, आपके पापा इस दुनिया में नहीं है और मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं आपको ये सब लेकर दे सकूं। मगर वो छोटा बच्चा ये सब नहीं समझ रहा था। वो तो चुपचाप गुस्से होकर बैठ जाता है।
गोरी, ये क्या, इस बार आप दो केक क्यों ले रही हो?
ये मैं आपको कल बताऊंगी। अच्छा, अब जल्दी से जग्गू के लिए खिलौने ले लो। फिर कालू कौवा अपने बेटे के लिए खिलौने ले लेता है। मिट्ठू तोता और कबूतर भी बाजार गए हुए थे।
मिट्ठू, क्या चिड़िया को सब बताया है?
नहीं कबूतर, चिड़िया और कुकू को सरप्राइज देना है। गोरी कौवी ने कहा था कि अभी चिड़िया से कोई बात ना करना।
कुकू तो बहुत खुश होगा ये सब देखकर।
फिर मिट्ठू और कबूतर भी अपने अपने गिफ्ट लेते हैं। शाम को चिड़िया नदी पर बैठी हुई थी कि वहाँ गोरी कौवी आ जाती है।
चिड़िया, यहाँ बैठी क्या कर रही हो?
क्या करूं, कल कुकू का जन्मदिन है और वो सुबह से रोए जा रहा है। मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं उसे केक और गिफ्ट लेकर दे सकूं।
वो बच्चा है और बच्चे ऐसी छोटी छोटी खुशियों को लेकर बहुत एक्साइटेड होते हैं।
मैं तो कल उसे साथ लेकर पहाड़ों पर चली जाऊंगी और वहां ही सारा दिन गुजारूंगी।
वो क्यों चिड़िया बहन?
गोरी, कल आपके बेटे का भी जन्मदिन है। कुकू जग्गू के खिलौने और केक देखकर और भी रोने लग जाएगा।
गोरी ने जो प्लान बनाया था वो चिड़िया को बताना नहीं चाहती थी, इसलिए वो चिड़िया से कहती है, ना ना, तुम पहाड़ों पर ना जाना, घर में ही रहना। मैं थोड़ा सा केक जग्गू के हाथ भेज दूंगी, वो कुकू को खिला देना।
फिर चिड़िया और गोरी कौवी अपने अपने घर चले जाते हैं। दूसरे रोज कुकू की मम्मा कुकू से कहती है, कुकू बेटा उठो, कल से कैसे घोंसले में ही लेटे हुए हो, क्यों अपनी मम्मा को तंग कर रहे हो ऐसे?
मैं नहीं जाऊंगा, मैं घर में ही रहूंगा। जग्गू और किकी मुझे छेड़ते हैं।
वो माँ बेटा ऐसे घर में बैठे हुए थे। कबूतर, मिठू तोता, गोरी कौवी, कालू कौवा और जग्गू सब पक्षियों ने तरह तरह के गिफ्ट लिए हुए थे और वो चिड़िया के घर की तरफ जा रहे थे।
मैं दरवाजे पर दस्तक देती हूँ और सब मिलकर सरप्राइज देंगे कुकू को।
गोरी दस्तक देती है, कुकू दरवाजा खोलता है, कुकू की मम्मा भी आ जाती है। वो सब पक्षियों को देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं।
इस बार हम सब मिलकर जग्गू और कुकू का जन्मदिन आपके घर में मनाने आए हैं, क्या हम अंदर आ जाएं?
चिड़िया की आंखों में खुशी के आंसू थे। ऐसे सब पक्षी मिलकर कुकू और जग्गू का जन्मदिन मनाते हैं। कुकू अपने नाम का केक देखकर बहुत खुश हो रहा था।
Happy birthday,
happy birthday,
happy birthday,
happy birthday,
happy birthday,
happy birthday. चिड़िया की बेटी गुड़िया बहुत अक्लमंद थी। वो हर काम में अपनी मम्मा की मदद करती थी। वो हमेशा कुछ नया करती थी। आज गुड़िया अपनी मम्मा से कहती है, मम्मा मैं नानों के जंगल गई थी वहाँ मैंने देखा कि एक पक्षी जलेबियाँ बेच रहा था। मम्मा, उसकी जलेबियाँ हाथों हाथ बिक रही थीं। हाँ बेटी, पक्षियों को मीठा बहुत पसंद होता है और जलेबी तो हर एक पक्षी की मनपसंद होती है। मम्मा, हमारे जंगल में कोई भी जलेबी की दुकान नहीं है, क्यों ना हम इस जंगल में जलेबियाँ बेचनी शुरू करें। मम्मा, देखना हमारा काम कैसे चलता है। गुड़िया बेटी, बात तो तुम्हारी ठीक है, हम कल से ही जंगल में जलेबियाँ बेचनी शुरू करते हैं, मगर मुझे तो जलेबियाँ बनानी ही नहीं आती। किसान की पत्नी, मम्मा आप किसान की पत्नी से पूछ आए कि जलेबियाँ कैसे बनाते हैं। मैं ऐसा ही करती हूँ गुड़िया बेटी, आप घर के काम करें और मैं किसान की पत्नी से पूछ कर आती हूँ कि जलेबियाँ कैसे बनाई जाती हैं। मम्मा चिड़िया किसान की पत्नी के पास जाती है। किसान की पत्नी चिड़िया को जलेबी बनाने की सारी रेसिपी बता देती है।
चिड़िया, याद रखना, शक्कर को पानी में अच्छे से पकाकर शरबत तैयार करना है।
मुझे सब पता चल गया है, आप चिंता ना करें, मैं सारा काम अच्छे से करूँगी। फिर चिड़िया खुशी-खुशी घर वापस आती है। दूसरे दिन चिड़िया और उसकी बेटी जंगल में जलेबियाँ बेचना शुरू करती हैं। जो भी पक्षी चिड़िया की जलेबियाँ खाता वो अपने पंख ही चाटता रह जाता। सबको चिड़िया की जलेबियाँ बहुत पसंद आती हैं।
चिड़िया, बहुत स्वादिष्ट है आपकी जलेबी। मैंने जिंदगी में पहले कभी इतनी स्वादिष्ट जलेबी नहीं खाई।
कबूतर भैया, कोई भी काम ईमानदारी और मेहनत से करो तो फिर ही अच्छा होता है। कुछ ही दिनों में चिड़िया के पास काफी सारे पैसे जमा हो जाते हैं, क्योंकि उसे अच्छा मुनाफा जो हो रहा था। चिड़िया के पड़ोस में एक कौवा और कौवी भी रहते थे, जो हमेशा किसी भी काम में शॉर्टकट लगाते थे। वो चिड़िया की कमाई देखकर बहुत जल रहे थे। इसलिए एक दिन कौवे की पत्नी गोरी कौवी अपने पति से कहती है,
कालू जी, चिड़िया को देखो, जलेबी बेचकर कुछ ही दिनों में बहुत अमीर हो गई है। हाँ, चिड़िया की जलेबी की दुकान बहुत चलने लगी है।
कालू, ये कौन सा मुश्किल काम है, जलेबी तो मैं भी बना सकती हूँ। क्यों ना हम भी चिड़िया के मुकाबले में अपनी जलेबी की दुकान बना लें।
और फिर हम भी चिड़िया की तरह अमीर हो जाएंगे।
तो फिर काम शुरू करते हैं। मैं आज ही अपनी माँ से कड़ाही लेकर आती हूँ और तुम बाजार से जलेबी बनाने का सामान ले आओ। ऐसे गोरी कौवी अपनी माँ से कड़ाही लेने चली जाती है और कालू कौवा बाजार जाता है।
माँ, मुझे कुछ दिनों के लिए अपनी कड़ाही दे दे।
गोरी बेटी, क्या हलवा बनाना है?
नहीं माँ,
मैंने और कालू ने चिड़िया के मुकाबले में जलेबी की दुकान बनानी है।
माँ, चिड़िया कुछ ही दिनों में जलेबी बेचकर बहुत अमीर हो गई है।
तो फिर जल्दी से तुम भी ये काम शुरू करो। फिर गोरी कौवी अपनी माँ से कड़ाही लेकर वापस होती है। कालू कौवा भी जलेबी बनाने का सामान ले आता है। फिर दूसरे दिन कालू और गोरी जलेबी बनाना शुरू करते हैं।
कालू जी, एक चीज तो मैं भूल ही गई।
क्या गोरी?
कालू जी, ये जलेबी का रंग लाल कैसे करते हैं?
पागल, ये भी कोई मुश्किल काम है। जरूर जलेबी में लाल मिर्ची डालते होंगे, इसीलिए तो जलेबी का रंग लाल होता है।
सॉरी सॉरी कालू जी, ये तो बहुत आसान है।
फिर गोरी कौवी रसोई से लाल मिर्ची लाकर जलेबी के आटे में मिला देती है और वो दुकान शुरू करते हैं।
जलेबी जलेबी, चिड़िया से ज्यादा स्वादिष्ट मीठी मीठी जलेबी लो।
गोरी ऐसे आवाज लगाती है। मम्मा, ये गोरी आंटी ने जलेबी बनाना कहाँ से सीखी है? गुड़िया बेटी, इसे कोई भी काम ढंग से नहीं करना आता, इसे तो सिर्फ दूसरों से जलना ही आता है। अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि चील कौवे और कौवी के पास जाती है और कहती है,
कौवे और कौवी, मेरे बेटे की शादी है, मैं आपसे पूरी दस किलो जलेबी लेने आई हूँ। दस किलो जलेबी? बैठे बैठे दीदी चील, आप हमारी पहली ग्राहक हैं। मैं अभी आपको प्लेट में जलेबी डालकर खाने के लिए देती हूँ। पहले खाइए और फिर बाद में लेकर जाइए आप जलेबी।
ऐसा कहते हुए गोरी कौवी प्लेट में जलेबी डालकर चील को दे देती है। चील जलेबी खाना शुरू करती है। जलेबी में तो गोरी और कालू ने लाल करने के लिए लाल मिर्ची मिला रखी थी।
मर गई, मर गई रे कौवो,
तुम्हारा खाना खराब। ये क्या खिला दिया मुझे तुमने? मैं छोड़ूँगी नहीं तुम्हें।
ऐसा कहते हुए चील कौवों के पीछे भागती है, मगर कौवा और कौवी तो चील से आगे आगे भाग जाते हैं। फिर क्या था कि चील पीछे पीछे और गोरी और कालू आगे आगे।
कालू भाग भाग, कालू ये काम आसान नहीं है, लगता है कुछ उल्ट हो गया है।
ऐसे कौवा और कौवी भागकर अपनी जान बचाते हैं।